Hello and welcome to the class. आज हम डिस्कशन करेंगे selective questions, long question and short question, जो कि आपकी कोर पेपर 9 से आ रही हैं physiology से। ठीक है, 4th Semester कुछ यूनिवर्सिटी के अंदर जैसे आपका अप्रैल में हो सकता है, नहीं तो कुछ यूनिवर्सिटी के अंदर आपकी जो समर वैकेशंस के बाद यानी कि जून जुलाई, जून के लास्ट वहीं पे होने की चांसेस रहता है। लेकिन आप आज से तैयारी शुरू कर लीजिए, ठीक है। और physiology बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें होता है। तो <clears throat> ये आपका कोर पेपर में पहला यूनिट जो है physiology of digestion. यहाँ से क्वेश्चन कौन सी चीज़ें में आएगा देखिए, एक तो आएगा डाइजेस्टिव सिस्टम को डिस्क्राइब करने के लिए, जहाँ पे आपसे एलिमेंट्री कैनाल यानी कि माउथ से लेकर आनस तक ये चीज़ों को आपको डिस्क्राइब करना है। कैसे माउथ है, वोकल कैविटी है, उसके अंदर टीथ, टोंग है, उसको डिस्क्राइब करना है। ठीक है, वीडियो जो है चैनल पर अवेलेबल है, structure, structural organisation of gastrointestinal tract, structure and functions के बारे में दे रखा है। आपको ऐसे क्वेश्चन आएगा, ये लॉन्ग क्वेश्चन है। What is digestion, digestion क्या है, ठीक है ना। कॉम्प्लेक्स फूड मटेरियल को ब्रेक करके सिंपल करना वही तो डाइजेशन है। Briefly describe briefly about the process of digestion in human. तो ह्यूमन में डाइजेशन कैसे हो रहा है, स्ट्रक्चर के साथ साथ ये चीज़ आपको बतानी पड़ेगी। What is process of digestion, explain the alimentary canal. सिर्फ आपको एलिमेंट्री कैनाल के बारे में लिखना है, यानी कि माउथ से लेकर अनस तक पूरा buccal cavity, oesophagus, stomach, small intestine, large intestine, सारी चीज़ें के बारे में डिस्क्राइब करना पड़ेगा, ठीक है। और write the changes occur during the passage through the alimentary canal when a person has ingested roti and dal in the part of the meal. इसका मतलब है कि आपको मैकेनिज्म्स ऑफ डाइजेशन लिखना है, किस प्रकार की केमिकल डाइजेशन हो रहा है, मैकेनिकल डाइजेशन हो रहा है। खाना को हम जो चुबाते हैं तो वो मैकेनिकल डाइजेशन है, और एंजाइम्स की मदद से जो हो रहा है वो केमिकल डाइजेशन होता है। तो वो चीज़ को आपको डिस्क्राइब करना है। मान लीजिए घुमा फिरा के क्वेश्चन ऐसे पूछेगा तो भी आप ऐसे कर सकते हो। Next, what is absorptions. Absorptions क्या होता है? खाना तो डाइजेस्ट हो गया, कॉम्प्लेक्स फूड मटेरियल जो था वो सिंपल हो गया, उसके बाद उसको ब्लड को ट्रांसपोर्ट करनी है, ठीक है ना। वो चीज़ के बारे में आपको लिखना है। और आपकी सिलेबस के अंदर भी डाइजेशन, फूड, फूड का जो absorption of the food carbohydrate, lipid and protein की है, लेकिन आपके लिए इंपॉर्टेंट जो लॉन्ग क्वेश्चंस की पॉइंट ऑफ व्यू से है कार्बोहाइड्रेट है, short questions point of view से लिपिड है। तो क्वेश्चंस, जो है ना लिपिड की किस तरीके से, माइसेली क्या होता है, काइलोमाइक्रोन क्या होता है, ये वो short questions में आएगा, ठीक है। <clears throat> तो नहीं तो नेम द टिश्यू, ठीक है, जो ऐसा किसकी डाइजेशन हो रहा है बगैर एंजाइम्स, ठीक है ना, वो लिपिड होता है, वहाँ से ऐसे क्वेश्चन आ सकता है। डिस्क्राइब फिर हम देखेंगे तो आपको कार्बोहाइड्रेट डाइजेशन जो है लॉन्ग क्वेश्चन के लिए तैयारी करना पड़ेगा, सबको तैयारी करना पड़ेगा क्योंकि शॉर्ट नोट्स भी तो आएगा ना। Describe the control of secretions of enzymes. तो डाइजेस्टिव सिस्टम से कौन सी टिश्यू से कौन सी एंजाइम सिक्रेट हो रहा है उसके बारे में हमको लिखना पड़ेगा। तो ऐसे ऐसे पूछेगा नेम द टिश्यू और the cell that secretes the enzyme enterokinase which activated, activates the trypsinogen, how is get activated, ऐसे क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है।
Where where in the alimentary canal absorption of water, alcohol and simple sugar takes place, कहाँ पे ये इसकी इनकी एब्जॉर्प्शन हो रहा है, ठीक है ना। तो याद रखिए स्टोमक में होता है। तो ये बहुत सारे क्वेश्चन हैं, आपको इस तरीके से चीज़ें याद रखनी पड़ेगी, ठीक है। तो एलिमेंट्री कैनाल की स्टोमक के अंदर किसकी डाइजेशन हो रहा है, वाटर की, ठीक है, अल्कोहल की एंड सिंपल शुगर। मान लीजिए कोई शराब ले रहा है तो अल्कोहल के डाइजेशन वहीं एब्जॉर्प्शन जो है स्टोमक में हो जाएगा, ठीक है। तो <clears throat> फिर न्यूक्लियोटाइड को डाइजेशन करने के लिए कौन सी एंजाइम है, डाइजेशन सिर्फ सिंपल पूछा जाएगा, व्हाट इज डाइजेशन, डाइजेशन क्या होता है पूछा जाएगा। What are the glands associated with alimentary canal, ठीक है ना। लार्जेस्ट ग्लैंड क्या है, आपको ऐसे क्वेश्चन पूछा जाएगा। पानक्रियाज क्या है, ठीक है ना। उनकी एंडोक्राइन पार्ट को हम क्या कहते हैं, उनकी एक्सोक्राइन पार्ट को क्या कहते हैं। एंडोक्राइन जहाँ पे हार्मोन रिलीज होता है, इंसुलिन एंड ग्लूकागन, उसको हम आइलेट्स ऑफ लैंगरहैंस कहते हैं। तो यहाँ से पूछा जाएगा what is islets of Langerhans, ऐसे पूछा जाएगा। लार्जेस्ट डाइजेस्टिव ग्लैंड कौन है, उसके बारे में डिस्क्राइब कीजिए। गॉल ब्लैडर क्या होता है, गॉल ब्लैडर की फंक्शंस क्या है, यहाँ से पूछ, पूछा जाएगा, ठीक है ना। Describe the process of digestion with the help of pancreas, pancreatic juice कैसे हो रहा है उसके बारे में पूछा जाएगा, ठीक है ना। अच्छा, तो what is alimentary canal, alimentary canal क्या होता है, और टीएस ऑफ एलिमेंट्री कैनाल यानी कि जो चार लेयर होता है, सेरोसा, ठीक है ना, म्यूको मस्कुलरिस, म्यूकोसा, सब म्यूकोसा, ये सारे के बारे में पूछा जाएगा। What are the organs of human alimentary canal, mention the major digestive glands along with their location, ये भी आपको पूछा जा सकता है, ठीक है। तो ग्लैंड के साथ साथ एलिमेंट्री कैनाल को डिस्क्राइब करने के लिए भी पूछा जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से शॉर्ट क्वेश्चंस आपको मिल जाएगा, शॉर्ट क्वेश्चंस। तो ऐसे जितने भी पार्ट्स आप डिस्क्राइब करोगे ना, जैसे मान लीजिए टीथ, सिर्फ टीथ के बारे में भी पूछा जा सकता है। हाँ, ह्यूमन टीथ किस तरीके से है, हेटेरोडंट है, है ना, कौन सी अलग अलग इंसिजर, कानाइन, प्रीमोलर, मोलर होता है, हेटेरोडंट है, what is the meaning of thecodont क्या होता है, ठीक है। तो ऐसे पूछा जाएगा। डाइफाइडेंट की मतलब है, कितना डाइफाइडेंट टीथ है, कितना मोनोफाइडेंट टीथ है, ऐसे पूछा जा सकता है। पानक्रियाज के बारे में से पूछा जाएगा, केमिकल डाइजेशन क्या होता है, मैकेनिकल डाइजेशन क्या होता है, काइम क्या होता है, बोलोस क्या होता है, हार्मोन के बारे में ऐसे पूछा जाएगा, सिक्रेटिन, ठीक है। अच्छा, उसके बाद जो है, ठीक है, और काइलोमाइक्रोन क्या होता है, काइलोमाइक्रोन जो कि लिपिड डाइजेशन वाली बात होता है, माइसेली क्या होता है, है ना। अच्छा, तो बाइल सॉल्ट के नाम लिखिए, बाइल पिगमेंट के नाम लिखिए, ये सारे पूछा जाएगा। ये है आपकी पूरा का पूरा कौन सी शॉर्ट नोट्स, ये शॉर्ट नोट्स है, ठीक है ना, ये शॉर्ट नोट्स है और वो लॉन्ग क्वेश्चंस था, ऐसे पूछा जाता है। तो आपको ना एकदम जो बिट बाय बिट जो है ये आपको अच्छे से समझ लेना ज़रूरी है, ठीक है। आपको डिफिकल्ट लग रहा है इसलिए एक मतलब कि स्टोरी से मैं आपको चीज़ें बताती हूँ, ठीक है। मान लीजिए ये एक सर्कस मैन है, ये उनकी लायन है, ये ये सीप है, ठीक है ना, ये सीप है, भेड़ है एंड ये लायन है। सर्कस मैन के हाथ में मान लीजिए ये एक लाठी है, जब भी वो लाठी में या है ना, उसको पिटाई करेगा। किसको, मान लीजिए इन्होंने सीप को पिटाई किया तो सीप सडनली क्या करेगा, वो जो लाठी है, है ना, उनका जो लाठी है उसको पकड़ लेगा। लेकिन, लेकिन जो लायन है ना, लायन क्या करता है, मान लीजिए वो उनकी कंट्रोल में अब तक नहीं आया है, वो कोशिश कर रहा है उसको कंट्रोल के वो लाने के लिए। उस टाइम पे लायन क्या करता है, क्योंकि अभी तो उनके अंडर में नहीं है ना, कुछ टाइम के बाद वो, वो, वो चीज़ों को एक्सेप्ट कर लेता है। तो वो सर्कस मैन को अटैक करने की कोशिश करेगा। वो सोचेगा कि प्रॉब्लम लाठी पे नहीं है, ठीक है, लेकिन वो सीप क्या सोच रहा है, लाठी मुझे, लाठी से मुझे प्रहार हो रहा है, तो इसका मतलब कि प्रॉब्लम लाठी है। तो इसलिए सीप क्या करेगा, वो लाठी को पकड़ लेगा। लेकिन ये जो सर्कस मैन्स है ना, वो क्या करेगा, वो सर्कस, वो मतलब कि जो लायन है वो सोचेगा लाठी से तो पिटाई हो रहा है, लेकिन कौन, कौन कर रहा है, वो सर्कस मैन, तो इसलिए वो उनको अटैक करता है। तो आप लायन होना मतलब कि ज़्यादा, अ, सोचोगे या सीप है ना, ठीक है ना, ऑब्वियसली मुझे लगता है कि आपके आंसर लायन होगा, ठीक है। तो इसलिए आपको कौन सी क्वेश्चन आएगा उससे घबराने की ज़रूरत नहीं है, प्रॉब्लम क्वेश्चन से नहीं है। प्रॉब्लम यदि आपने सिलेबस कंप्लीट करोगे ना तो आपको अच्छे से चीज़ें हो जाएगा। किसी भी मतलब घुमा फिरा के क्वेश्चन आएगा, कोई दिक्कत नहीं है, क्वेश्चन बन जाएगा, ठीक है। यदि आपकी अपने वो चीज़ें की अच्छे से तैयारी करना चाहते हो, इधर उधर ना घूम के, तो आप ED-STAT के साथ जुड़ सकते हो। यहाँ पे कॉन्टैक्ट नंबर दे रखा है seven eight nine four double two six eight zero two. यदि सेमेस्टर वाइज यहाँ पर भी, अ, अभी जो है क्लास रन हो रहा है, ठीक है। तो आपको सेम एक मतलब 4th semester की बात करूंगी, 4th semester के लिए कोर्स फी जो है वो 1200 है, ठीक है। यदि आपने सिर्फ और सिर्फ एक ही कोर पेपर की प्रिपरेशन करना चाहते हो, क्योंकि कुछ बच्चे चाहते हैं कि सिर्फ कंपैरेटिव, ऐसे भी बहुत सारे बच्चे सब्सक्रिप्शन लिए हैं, सिर्फ कंपैरेटिव एनाटॉमी आप चाहते हो, तो आपने इतना प्राइस के अंदर, अ, ज्वाइन हो सकते हो। तो, अ, मतलब कि मोर इन्फॉर्मेशन के लिए इस नंबर पर कॉन्टैक्ट कीजिए, ठीक है। और ये चीज़ें आपको, ये सारे फैसिलिटीज़ जो है आपको मिल जाएगा। और यदि आपकी सीनियर और आप कोई चाहते हो कि सीपेट के लिए तैयारी करने के लिए, तो आप भी ED-STAT के साथ जुड़ सकते हो, जो कि ओरिजिनल प्राइस जो है 10,000 है, अभी ऑफर्ड प्राइस जो है 6,000 है। तो आप ये प्राइस मतलब कि हमेशा नहीं रहेगा, कुछ दिनों के लिए है। तो आप चाहते हो इस प्राइस में जुड़ने में, तो क्रैश कोर्स जो है वो 3,000 की जो क्रा-, क्रैश कोर्स है आपको 1,800 में मिल रहा है, तो आप चाहते तो जुड़ सकते हो, ठीक है। तो हम नेक्स्ट बात करेंगे यूनिट 2 की जो क्वेश्चन है। यूनिट 2 जो है फिजियोलॉजी ऑफ रेस्पिरेशन के बारे में। तो यहाँ पे लॉन्ग क्वेश्चन जो होगा structure and functions of human respiratory system, जहाँ पे आपको रेस्पिरेटरी सिस्टम की स्ट्रक्चर बतानी पड़ेगी, उसके साथ साथ कैसे मैकेनिज्म ऑफ रेस्पिरेशन भी आपको बताना पड़ेगा, समझ रहे हो ना। या तो क्वेश्चन ऐसे पूछा जाएगा व्हाट इज रेस्पिरेशन, रेस्पिरेशन क्या होता है, intake of oxygen giving out of the carbon dioxide जो कि एनवायरनमेंट एंड लंग्स के बीच में हो रहा है, and describe mechanism of respiration.
ये एक लॉन्ग क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है ना। मतलब कि क्वेश्चन स्ट्रक्चर पूछेगा तो भी आपको मैकेनिज्म लिखना है, स्ट्रक्चर के साथ साथ मैकेनिज्म लिखना है, मैकेनिज्म पूछेगा आप स्ट्रक्चर के साथ साथ भी मैकेनिज्म्स लिखना पड़ेगा। या तो क्वेश्चन आ सकता है ट्रांसपोर्ट ऑफ ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड से इन द ब्लड कैसे ट्रांसपोर्ट हो रहा है, या रेस्पिरेटरी गैसेस की कैसे ट्रांसपोर्ट हो रहा है एंड ऑक्सीजन डिसोसिएशन कर्व, या कौन सी फैक्टर है उस ऑक्सीजन डिसोसिएशन कर्व को अफेक्ट कर रहा है, ठीक है। तो चैनल पर ये जो स्ट्रक्चर है, हिस्टोलॉजी वगैरह ये जो रहेगा वो शॉर्ट नोट्स के हिसाब से आएगा। देखिए तो शॉर्ट नोट्स के बारे में यदि हम देखेंगे कुछ ऐसे आएगा। देखिए <clears throat> एक आएगा रेस्पिरेटरी क्यूसेंट क्या होता है, रेस्पिरेटरी क्यूसेंट कितना आपने कार्बोहाइड्रेट कंज्यूम किया है, कितना लिपिड कंज्यूम किया है, उसके ऊपर वो डिपेंड करेगा रेस्पिरेटरी क्यूसेंट। रेस्पिरेटरी पिगमेंट जैसे ही हमारे केस में हीमोग्लोबिन होता है, इसलिए हमारे ब्लड की कलर जो होता है तो <coughs> ये आपकी रेड रहता है। किसी का क्लोरोक्रिन रहता है, है ना, ब्लू कलर की पिगमेंट पूरा का पूरा एनिमल किंगडम में देखोगे। और कुछ होता है ऐसा भी पूछा जाएगा कि टाइप्स ऑफ रेस्पिरेशन, जो स्किन के थ्रू रेस्पिरेशन करते हैं क्यूटेनियस, तो ये अलग अलग होता है। फिर व्हाट इज डिसोसिएशन कर्व, है ना, डिसोसिएशन कर्व कौन सी फैक्टर उनको अफेक्ट कर रहा है, वहाँ से क्वेश्चन आ सकता है, समझ रहे हो ना। कार्बन मोनोऑक्साइड पॉइजनिंग या रेस्पिरेटरी डिजॉर्डर्स जो होता है वहाँ से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। जो transport of oxygen and carbon dioxide में यहाँ पे ये जो वीडियो है चैनल पर है, आप उसको देख लीजिए जो physiology वाले प्ले लिस्ट में जाकर। तो यहाँ पे देखोगे यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें मैंने आपको डिस्क्राइब किया है, हम्बर्जर फेनोमेनन क्या होता है, क्लोराइड शिफ्ट क्या होता है, ठीक है। तो <clears throat> ठीक है, ये जो यहाँ से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। एंड यहाँ पे यार हिस्टोलॉजी ऑफ ट्रैकिया ऐसे क्वेश्चन आ सकता है, हिस्टोलॉजी ऑफ लंग्स क्वेश्चन आ सकता है, समझ रहे हो ना। पल्मोनरी वेंटिलेशन क्या होता है, रेस्पिरेटरी वॉल्यूम से क्वेश्चन आ सकता है, रेस्पिरेटरी कैपेसिटी से क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। तो इस तरीके से शॉर्ट क्वेश्चन ये आ जाएगा। तो आपको सिलेबस वाइज ये सारे चीज़ें डिटेल्स में मिल जाएगा। पीडीएफ के साथ साथ हम सभी चीज़ें चीज़ें सॉल्व करेंगे, साथ ही साथ एमसीक्यू भी प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है। यदि आप चाहते हो तो जुड़ सकते हो। तो यहाँ पे देखिए नेक्स्ट यूनिट थ्री की बात करेंगे, जहाँ पे आपका रेनल physiology के बारे में है एंड ब्लड के बारे में है, यानी कि एक्सक्रीटरी सिस्टम्स के बारे में है। व्हाट इज रेनल सिस्टम पूछेगा या what is excretory system, describe the structure and function of kidney. तो किडनी की जो स्ट्रक्चर है तो यहाँ पे स्ट्रक्चर लिखना पड़ेगा किडनी, फिर किडनी के अंदर जो नेफ्रॉन है उनकी स्ट्रक्चर फिर लिखना पड़ेगा, ठीक है। ये जब भी आपको ऐसे क्वेश्चन पूछा जाएगा सिर्फ अपने पहले किडनी की स्ट्रक्चर लिखोगे, कैसे कॉर्टेक्स है, मेडुला है, पिरामिड है, है ना, कलम ऑफ बर्टिनी है, सारी चीज़ें आपको लिखना पड़ेगा। उसके अंदर नेफ्रॉन है, फिर नेफ्रॉन के सारे पार्ट जो बाउमेन्स कैप्सूल हो गया, पीसीटी, डीसीटी, लूप ऑफ हेनले, ये सारी चीज़ें आपको लिखना पड़ेगा। वो सिर्फ और सिर्फ स्ट्रक्चरल पार्ट में आएगा। क्वेश्चन सेकंड कैसे आ सकता है, mechanism of urine formations. Mechanism of urine formations में आपने कैसे फिल्ट्रेशन हो रहा है, कैसे एब्जॉर् रीएब्जॉर्प्शन हो रहा है, फिर कैसे ट्यूबुलर सिक्रेशन हो रहा है, ये सारे चीज़ें आपको लिखना पड़ेगा। कैसे नेट ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट क्या होता है, ये सारे चीज़ें के बारे में। व्हाट इज हेमोपोइसिस, ये भी एक लॉन्ग क्वेश्चन है, ठीक है ना। हेमोपोइसिस क्या होता है, और एक होता है हे, हे, एक तो हेमोस्टासिस होता है और एक हेमाटोस्टासिस होता है, जो कि ब्लड कोआगुलेशन के बारे में, एक्सट्रिंसिक फैक्टर क्या है, इंट्रिंसिक फैक्टर क्या होता है, वहाँ से क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। और components of blood and their functions, blood के कंपोनेंट्स मतलब कि आपको आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लेटलेट उनके बारे में डिस्कशन करना है, प्लाज्मा के बारे में भी डिस्कशन करना है। ये पूरा का पूरा ब्लड के बारे में एंड ब्लड की, है ना। अच्छा, शॉर्ट नोट्स आपको क्या आ सकता है, देखिए रेस्पिरेटरी स्ट्रक्चर की, मान लीजिए describe what is the renal pyramid, है ना, ऐसा क्वेश्चन आ सकता है। पीसीटी के बारे में लिखिए, डीसीटी के बारे में लिखिए, तो इस तरीके से क्वेश्चन आ सकता है। और ब्लड से मान लीजिए ब्लड के कंपोनेंट्स के बारे में क्वेश्चन आएगा, कलम botany, डिफरेंसेस बिटवीन, जैसे कि डब्ल्यूबीसी एंड आरबीसी के बीच में डिफरेंसेस ऐसे पूछा जा सकता है, ठीक है। अच्छा, तो कौन सी विटामिन ब्लड क्लॉटिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, यहाँ से क्वेश्चन आ सकता है। आरएच फैक्टर क्या होता है, एरिथ्रोब्लास्टोसिस फोर्टालिसिस क्या होता है, ठीक है ना, जो मतलब कि आरएच फैक्टर की जैसे पॉजिटिव नेगेटिव ब्लड ग्रुप की जो शादी होगा, जब फीमेल नेगेटिव है फादर पॉजिटिव है, उस केस में जो सेकंड डिलीवरी जो होता है ना, सेकंड इशू जो बच्चा रहेगा उनकी आरबीसी फट जाता है, एरिथ्रोब्लास्टोसिस हो जाता है, मतलब आरबीसी फट जाता है, तो वो इसके बारे में पूछा जा सकता है। एमएन ब्लड ग्रुप क्या होता है, ये सारी चीज़ें आपको मिलेगा ED-STAT पर, ठीक है। अच्छा, तो यहाँ पे आप और नहीं तो अपने खुद ही प्रिपेयर कर सकते हो, लेकिन आपको ऐसे प्रिपेयर करना पड़ेगा, ठीक है। ये शॉर्ट क्वेश्चंस के हिसाब से आ सकता है। फिर बात करेंगे यूनिट फोर जो कि physiology of heart circulatory systems के बारे में है। तो आपको स्ट्रक्चर ऑफ ह्यूमन हार्ट उसको लिखना पड़ेगा, सर्कुलेटरी सिस्टम कैसे हो रहा है, क्योंकि पल्मोनरी सर्कुलेशन है, सिस्टमिक सर्कुलेशन है और एक कोरोनरी सर्कुलेशन है, ये तीनों सर्कुलेशन के बारे में लिखना पड़ेगा। कार्डियक साइकिल जो है चैनल पर वीडियो अवेलेबल है, अच्छे से देख लीजिए, ठीक है ना। कार्डियक साइकिल मैंने अच्छे से समझाई किस तरीके से आपको डिस्क्राइब करना पड़ेगा, क्या कार्डियक साइकिल है, स्ट्रोक वॉल्यूम क्या होता है, ठीक है, तो इसके बारे में लिखना पड़ेगा। शॉर्ट नोट्स के हिसाब से क्या आ सकता है, S node and AV node के बीच में डिफरेंसेस बताइए, ये तो बार बार आता है, ठीक है। मामालियन हार्ट जो इज ये न्यूरोजेनिक होता है या मायोजेनिक होता है। मामालियन हार्ट जो होता है मायोजेनिक होता है, मसल से ही इम्पल्स जनरेट होता है, ना कि ब्रेन उसको इम्पल्स जनरेट करवा रही, नहीं। ब्रेन के सिर्फ और सिर्फ इतना काम रहता है कि हार्ट बीट को तेज करेगा या धीमे करेगा, समझ रहे हो, इंक्रीज एंड डिक्रीज करना उनकी फंक्शंस होता है। लेकिन इनिशिएशन करना, हार्ट रेट को स्टार्टिंग मतलब कि जनरेट करना, इम्पल्स जनरेट करने के काम जो होता है खुद ही कार्डियक मसल्स की होता है। तो ह्यूमन हार्ट जो होता है मायोजेनिक होता है। फ्रॉग वगैरह की आप देखोगे ना वो मायोजेनिक नहीं है, न्यूरोजेनिक होता है, उनकी नर्वस सिस्टम उसको कंट्रोल करता है। लेकिन हमारे केस में हमारे जो सिस्टम है वही मतलब कि कार्डियक साइकिल जो है, मसल्स जो होता है वो उसको कंट्रोल करता है। आपको ईसीजी के बारे में आएगा, ईसीजी इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ आ सकता है या तो ग्राम आ सकता है। जो ग्राम होता है, जो आपने देखे होंगे, ठीक है ना, आपने ऐसे मूवी वगैरह में आपने देखे होंगे टिक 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 करके ऐसे, है ना, मान लीजिए ओटी के अंदर डॉक्टर है, है ना, उनके पेशेंट है, हीरो जो है बाहर खड़ा है, हीरोइन अंदर है, ऐसे ऐसे के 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 कर रहा है, हीरोइन वो ऐसे प्रेयर कर रहे हैं गॉड के पास जाके। तो वो जो होता है ना, <laughs> वो, वो जो चीज़ें होता है ऐसे अप डाउन अप डाउन होता है, वही ईसीजी में हम देखते हैं electrical rhythmicity of the heart देखते हैं। तो जो ग्राफिकल पेपर के अंदर जो चीज़ें परछाई जो आता है डॉक्टर को हम देते हैं वो होता है इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम, ठीक है ना। लेकिन जो मशीन है जिसको मेडिकल सपोर्ट टीम नर्स हो सकते हैं या डॉक्टर हो सकते हैं, जिसको वो पेशेंट के ऊपर ऐसे लगा के दिखेंगे, वो जो होता है वो होता है इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ। मशीन के नाम होता है ग्राफ। वो जो ग्राफ पेपर में जो बनाया जाता है, मतलब कि जो मशीन में जो रिकॉर्ड हो रहा है वो जो ट्यूब है उसको हम ग्राम बोलते हैं। आप देखोगे एग्जाम में क्या पूछा गया है, ग्राम पूछा है, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम पूछा है या ग्राफ पूछा है, ठीक है। अच्छा, तो ब्लड प्रेशर क्या होता है वहाँ से क्वेश्चन आएगा। ब्लड प्रेशर को कैसे रेगुलेट करते हैं, कैसे कौन सी हार्मोन सिक्रेट हो रहा है हार्ट से जो इनको रेगुलेट कर रहा है, ठीक है ना, केमिकली कैसे कंट्रोल हो रहा है। फ्रैंक स्टार्लिंग लॉ जो होता है यहाँ से <clears throat> किस तरीके से जो इंडरडायस्टोलिक वॉल्यूम वगैरह, ठीक है, ये सारे चीज़ें ये आपकी क्वेश्चंस में आ जाएगा। तो आई होप आपको चीज़ें अच्छे समझ में आएगा कौन सी लॉन्ग क्वेश्चन है। यदि आपने मतलब कि ज्वाइन करना चाहते हो तो इस नंबर पे कांटेक्ट कीजिए और एक एम के साथ साथ चीज़ों को कंप्लीट कीजिए। ऐसा नहीं कि हाँ मुझे सिर्फ और सिर्फ ए, ए, मतलब कि बीएससी को कंप्लीट करना है, आगे चलकर आपको क्या करना है आज से तय कीजिए, ठीक है। तो आपको रिसर्च फील्ड में आना है या आपको लेक्चरशिप बनना है या, या तो टीचरशिप, मान लीजिए आपने बीएड की तैयारी भी करना है ना, तो भी यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है आपको। अभी ये जो तीन साल है ना, सिर्फ आपको एग्जाम के चक्कर में, क्योंकि आपके पास तो टाइम नहीं रहता है, इंटरनल है, फिर सेमेस्टर है, फिर प्रैक्टिकल करनी है, फिर इंटरनल सेमेस्टर, तो कब एक एक साल गुजर जाता है पता ही नहीं चलता है। लेकिन आपके पास यदि हर एक चीज़ों को आप बीट बाय बीट अच्छे से समझो समझ लोगे ना, तो आपको किसी भी तरीके से, चाहे आपने सिविल सर्विस की एग्ज़ाम भी क्यों ना दो, क्योंकि मान लीजिए आपको वहाँ पे आप तो zoology तीन साल पढ़ रहे हो, तो उसके साथ आपकी जो स्पेशल पेपर है ना, तो आप zoology लेके करोगे तो आपकी पेपर है, आपकी मास्टरी है, आपने वहाँ पर डिग्री किए हैं, तो वहाँ से आपको आसान रहेगा चीज़ें समझना, समझ रहे हो ना। दूसरे जनरल साइंस वगैरह वो तो लेंगे तो उसको zoology के साथ साथ लेंगे। तो क्या कौन सी लाइन में आपको जाना है, आपको एक साइंटिस्ट बनना है। जैसे कोविड के टाइम पे हम लोग जब घर थे तो कौन बनाए थे वो वैक्सीन, वही तो लाइफ साइंस, आप लोग आप लोग जैसे ही लोग हैं ना, वही लाइफ साइंस वाले। डॉक्टर ये नहीं करते हैं, डॉक्टर तो पेशेंट देखते हैं, रिसर्च कौन करेगा, आप लोग ही तो करोगे ना। तो इसलिए ऐसा <clears throat> कौन सी एम है उसको पहले पकड़ लीजिए, उसके बाद आपकी कॉन्सेप्ट के ऊपर काम कीजिए, आपको वहाँ पे जाने के लिए कोई नहीं रोक सकता है, ठीक है। तो सिलेक्शन क्वेश्चंस तो <laughs> ऐसा बोलना भी हुई है, लेकिन आपको सिलेक्शन आपकी सिलेबस ही है, ठीक है, और कुछ सिलेक्शंस नहीं है। तो आई होप आपको चीज़ अच्छे समझ में आएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और आपकी जूनियर के साथ या सीनियर के साथ भी शेयर कीजिए, ताकि वो चाहते हैं जुड़ने में तो ED-STAT के साथ जुड़ सकते हैं। तो थैंक यू।